बीए पार्ट थर्ड के सभी विद्यार्थियों का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हम नीतिशतकम् जो है उसका अध्ययन करने जा रहे हैं और आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वह है पहले दुर्जन जो पद्धति है उसका एक पद्य संयोगवश जो है इसके अंदर रह गया था और अब उसके बाद में जो है सज्जन प्रशंसा उसका हम अध्ययन करेंगे। तो पहले हम इस पद्य का अध्ययन कर लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। मृगमीन सज्जनानां तृण जल संतोष विहित वृत्तीनां लुब्धक धीवर पिशुना निष्कारणम एवं वैरिणो जगति। यहाँ दुष्टों की जो है बिना कारण के ही वैर भावना रखते हैं, उसका वर्णन यहाँ पे कहा और कहा तृण जल संतोष विहित वृत्ति नाम, यानी घास फूस खाने वाले, जल का सेवन करने वाले, संतोष से ही जीवन यापन करने वाले, ऐसे यहाँ नाम गिनाया। मृग मीन, मृग यानी जो हरिण होता वह है, मीन यानी मछली होती वह है, और सजना नाम यानी सजन जो होता है वह है। लुब्धक धीवर पिशुना निष्कारणम एवं जगति वैरिणी भवंती। इनमें जो मृग होता है, हिरण जो होता है <clears throat> वह शिकारी जो होता है <clears throat> उसका वह जो है शिकार बन जाता है। <clears throat> मछली जो होती है पानी में रहती है, पानी का ही जो है वह रहने वाली, उसी का सेवन करती है, लेकिन जो मछुआरा जो होता है वह उसका शिकार कर लेता है। और सज्जन जो होते हैं वो हमेशा चुगलखोर जो होते हैं उनका टारगेट बनते हैं, बिना कारण के ही जो है वो उनसे वैर रखने लग जाते हैं। अब आगे आता है सज्जन प्रशंसा, और यहाँ अब हम सज्जन प्रशंसा के संदर्भ में ही एक अट्ठावन जो पद्य आएगा वहाँ तक हम इसका अध्ययन करेंगे। और कहा, वांछा सज्जन संग में परगुणे प्रीति गुणरु नम्रता विद्यायाम व्यसनम स्वयोसिति रतिर्लोकपवा अपवादात भयम भक्ति शूलिनी शक्तिर आत्मदमने संसर्ग मुक्ति ही खले ये स्वेते निवसंती निर्मल गुणास तेभ्यः नरेभ्यः नमः। यहाँ <clears throat> जो सज्जन व्यक्ति है उनके संदर्भ में कहा, सज्जन है संगम में वांछा, यानी सज्जनों की संगति में जो है इच्छा, परगुणे प्रीति ही दूसरों के गुणों पर प्रेम करना, गुरव नम्रता, गुरुजनों के प्रति जो है नम्रता, विद्यायाम व्यसनम, विद्या में रुचि रखना, <clears throat> स्वयोषिति रति ही अपनी स्त्री पर प्रेम करना, लोकापवादात भयम, लोक निंदा से भय रखना, शूलिनी भक्ति ही भगवान शंकर के चरणों के अंदर जो है भक्ति करना, आत्मदमने शक्ति ही आत्मनियंत्रण में समर्थ होना, संसर्ग है मुक्ति ही एते निर्मल गुणा येसु वसंती ते वे नरेवे नमः। ऐसे दुर्जनों की संगति जो होती है उनसे बचने वाले सज्जन जो व्यक्ति होते हैं, जिनमें ऐसे निर्मल गुण जो विद्यमान रहते हैं, ऐसे सज्जनों को हम प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं। अगला जो पद्य आया <clears throat> और यहाँ पे कहा, विपतिम धैर्यम अभ्युदय क्षमा सदसी वाक पटुता युद्धि विक्रम यशसी च अभिरुचिर व्यसनम श्रुतौ प्रकृति सिद्धम इदम ही महात्मनाम। विपति धैर्यम अथ अभ्युदय क्षमा, यानी महापुरुष जो है उनके स्वाभाविक जो गुण होते हैं, उनके जो गुण है उनका वर्णन करते हुए कहा, विपति धैर्यम यानी संकट में जो है धैर्य रखना, अभ्युदय क्षमा और उन्नति होने पर जो है अत्यधिक सहन शक्ति जो है उसको स्वीकार करना या सहनशील बन जाना। सदसी वाक पटुता, सभा के अंदर बोलने की जो है चतुरता, सभा में वाणी जो होती है उसकी कुशलता दिखाना, बोलना, चतुरता दिखाना। विक्रम है, युद्धि विक्रम है, यानी युद्ध के अंदर पराक्रम दिखाना, युद्ध में शौर्य जो होता है वह कीर्ति जो होती है उसके अंदर रुचि लेना। अभिरुचि ही श्रुत व्यसनम, वेद जो ग्रंथ होते हैं उन वेदों के प्रति जो है अध्ययन में जो है मेहनत करना, लगन रखना। इदम ही महात्मानाम प्रकृति सिद्धम अस्ति, ये जो गुण होते हैं महापुरुषों के अंदर स्वभाव सिद्ध होते हैं। प्यारे बच्चों, द्रुत विलंबित जो छंद है उसका ये उदाहरण है। आप अन्य व्याकरणात्मक टिप्पणियाँ वो भी आप इनमें पढ़ें। करे श्लाघ्यस त्यागः शिरसि गुरुपाद प्रणयिता मुखे सत्या वाणी विजयी भुज्योर वीर्यम वीर्यम अतुलम हृदि स्वच्छा वृत्ति श्रुतम श्रुतम अधिगतम च श्रवणयोः विनापि ऐश्वर्यन प्रकृति महताम मंडनम इदम। करे श्लाघ्य है त्याग है, यानी हाथों की शोभा किससे होती है? दान देने से होती है। शिरसी गुरुपाद प्रणयिता, और सिर पर जो है वह हमेशा गुरु का आशीर्वाद रहना। मुख्य सत्यवाणी, मुख में सत्य वाणी रहना। भुजयो विजसी विजयी अतुलम वीर्यम, भुजाओं के अंदर जो है विजय प्राप्त करने वाली अद्वितीय शक्ति। हृदय स्वच्छता वृत्ति ही श्रवणयो अधिगतम श्रुतम। हृदय का मतलब हृदय के अंदर जो है स्वच्छ व्यवहार करना और श्रवण का मतलब कान, यानी कानों में प्राप्त किया हुआ ऐसा जो शास्त्र ज्ञान होता हुआ है। ऐश्वर्यण बिना अपि प्रकृतिम महताम इदम मंडनम, यानी ये महापुरुषों के अंदर ऐसे जो गुण होते हैं ये स्वाभाविक आभूषण होते हैं, उन्हें भौतिक जो अलंकरण होते हैं उनकी आवश्यकता नहीं रहती है। अगला पद्य जो है यहाँ जो हम अध्ययन करने जा रहे हैं, यहाँ पे कहा कि अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह इत्यादि जो सद्गुण होते हैं उनसे ही मानव का कल्याण हो सकता है। यही भावना या इसी भाव के साथ में यहाँ कवि जो उन्होंने कहा, प्राणाघातात निवृत्ति ही परधन हरणे संयमः सत्य वाक्यम। कालेश्च शक्त्या प्रदानम युवती जन कथा मूक भाव है परेशान। तृष्णा स्रोत विभंगो गुरु गुरु गुरुषु च विनय है सर्वभूतानुकंपा सामान्यम सर्वशास्त्रे शास्त्रेष्व शास्त्रेष्व अनु अनुपहत विधि श्रेयाम एष पंथा। प्राणघातात निवृत्ति ही, यानी प्यारे बच्चों यहाँ पे कहा कि प्राणी जो होते हैं उन प्राणियों की हिंसा से जो है हमेशा दूर रहना। परधन हरणे संयम है, यानी दूसरों का जो धन होता है उसके अपहरण जो है उस अपहरण से मन जो होता है उसको नियंत्रण में रखना। सत्य वाक्यम सही बोलें यानी सही बोलना। आ, काले शक्त्या प्रदानम, उचित समय के ऊपर अपनी शक्ति के अनुसार जो है सामर्थ्य के अनुसार जो है दान देना। परेशान युवती जन कथा मुख भाव है, दूसरों की युवतियों की चर्चा जो होती है उस समय जो है चुप रहना। तृष्णा स्रोतो विभंग है, तृष्णा के जो प्रवाह होता है उसको रोकना रोकना। गुरुसुच विनय है सर्वभूतानुकंप्या, और जो पूज्य व्यक्ति जो होते हैं उनके प्रति नम्रता पूर्वक जो है वे व्यवहार करना। ऐसे जो है सर्वशास्त्रेषु मामान्यम अनुपात विधि ही च एष श्रेयसाम पंथा। सभी शास्त्र इन्हीं गुणों का जो अनुसरण करते हैं और इन गुणों के अनुसरण के कारण वो कल्याण जो होती है उस कल्याण का मार्ग भी वो कहते हैं, कल्याण का मार्ग भी बताते हैं।
अगला पद्य यहाँ पे आया और इस पद्य के अंदर <clears throat> जो कवि हैं, महापुरुषों के जो हृदय हैं, उनकी विलक्षणता के संदर्भ में बताते हुए कहा, संपत्सु महताम चितम भवतुत्पलः कोमलम आपत्सु च महाशैल शिला संघात कर्कशम। प्यारे बच्चों, यहाँ पे कहा महताम च महताम चितम संपत्सु उत्पलः कोमलम, महापुरुषों का, सज्जनों का जो हृदय होता है वह समृद्धि काल के अंदर जो है कमल के समान अत्यंत कोमल होता है। आपत्सु च महाशैल शिला संघात कर्कशम भवति, संकट के समय में, विपत्ति के समय में, आपत्ति के समय में विशाल पर्वत जो होता है उसकी चट्टान के समान जो है बहुत ही कठोर जो है वह बन जाता है। श्लोक के षष्ठम गुरु गेयम सर्वत्र लघु पंचमम द्विचतुष्पादयोरस्वम सप्तम दीर्घम अन्यो है, यानी ये अनुष्टुप जो छंद है उसका ये उदाहरण है। आगे आया <clears throat> आपका पद्य और यहाँ पे कहा, यानी सज्जन जो है उनके चरित्र की विशेषताओं के विषय में कहा, प्रियान्य प्रिया न्यायाय वृत्तिम मलिनम असुभंगे अपि असुकरम त्वसंतो नाभ्यर्थया सुहृद अपि न याच्यः कृशधनः विपद्युच्चैः स्थैर्यं पदम पदम मनो विधेयं च महतां सतां केनोदिष्टं विषम असि धारावृतम इदम। न्यायावृत्ति पीर्या असुभंगे अपि मलिनम असुकरम असन्तः तु न अभ्यर्थ्याः सुहृदः अपि कृशधनः न याच्यः विपत्ति उच्चैः स्थैर्यं महता च पदम अनुविधेयम इदं विषम असि धाराव्रतम सताम केन उद्दिष्टम। यानी ऐसा कठोर जो मार्ग है उसके ऊपर चलने वाला जो रास्ता है ये किसने सिखाया है, किसने बताया। और कहा न्यायावृत्ति ही पीरिया अंशुभंगे अपि मलिनम, ये हमेशा न्याय संगत व्यवहार जो है उसको पसंद करने वाले या उसको पसंद करना। असुभंगे अपि मलिनम असुकरम, प्राणों के संकट में होने पर भी जो है दुष्कर्म जो होते हैं, बुरे कार्य जो होते हैं उनको नहीं करना। असंतः तनु अभ्यर्थयाः, और कभी भी दुष्टों से जो है कुछ मांगते नहीं है, याचना नहीं करते हैं या याचना नहीं करना। सुहृदः अपि कृशधनः न याच्य है, मित्र जो होता है वह मित्र भी यदि निर्धन है, निर्धन होने पर भी बिना याचना करना यानी याचना नहीं करना। विपत्ति ऊंचाई स्थैर्यम, विपत्ति में अत्यंत धैर्य रखना, और स्थैर्यम महताम च पदम, यानी महापुरुष जो होते हैं उनके मार्ग का अनुसरण करना, ऐसा यहाँ पे कहा महताम च पदम।
अनुविधेयम इदम विषमम असि धाराव्रतम सताम केन उद्दिष्टम। प्यारे बच्चों, यहाँ पे कहा कि ऐसा कठोर जो मार्ग है, असी का मतलब तलवार जो बहुत ही पैनी होती है, तीखी होती है, उसकी धार रूपी जो वचन होता है, ये सज्जनों को जो है ये किसने सीखा है। कहने का मतलब ये हुआ कि ऐसा कठोर जो कठोर संयमपूर्ण जो जीवन है वह सत्पुरुषों का होता है, वह स्वतः ही जो उसको स्वीकार करते हैं, उसको वो अंगीकार करते हैं। और आज की क्लास का ये हमारा अंतिम वीडियो और यह अंतिम पद्य आया और कहा, प्रदानम प्रचनम गृहम उपगते संभ्रम विधि प्रियं कृत्वा मौनम सदसि कथनम च अपि उपकृते अनुतसेको लक्ष्म्यां निरभिव बहुसारा परकथा सताम केनोदिष्टम विषम विषमम असि धारा व्रतम इदम। यहाँ पर भी वही बात कि सज्जनों को किस प्रकार से ऐसा कठोर मार्ग जो है होता है, इसके ऊपर चलने का ये रास्ता किसने बताया। प्रचनम प्रदानम गृहम, यानी गुप्त जो है वह दान देना। गृहम उपगते संभ्रम विधि ही, घर के ऊपर आया हुआ अतिथि होता उसका मान सम्मान करना। प्रियम कृत्वा मौनम, किसी का उपकार कर दिया और उपकार करने के पश्चात जो है चुप रहना, यानी किसी को बताना नहीं, कहना नहीं। उपकृत कथनम, और अपने पर किया गया उपकार यदि किसी का होता है तो सबके सामने उसकी प्रशंसा करना, तारीफ करना। लक्ष्म्या अनुतसेका है, धन पाकर जो है गर्व जो है नहीं करना, घमंड नहीं करना। निरभि बहुसारा परकथा परकथा इदम विषमम असि धाराव्रतम सताम केनुदिष्टम। इस प्रकार से यानी जो निरभि बहुसारा, प्यारे बच्चों यहाँ पे कहा कि निंदा के जो वचन होते हैं उनसे रहित रहने वाले, पर कथा इदम विषमम असि धारा व्रतम सताम केनुदिष्टम, यानी यह है कठिन असी धारा जो व्रत है, दुष्कर जो व्रत है, सज्जन जो होते हैं उनको किसने सिखाया। तो प्यारे बच्चों यहाँ ये शिखरणी जो छंद है उसका ये उदाहरण है। रसई रुद्रई छीना यवन सब लागे शिखरणी। इसके अलावा इस पद्य के अंदर शब्द रूप है, धातु रूप है, प्रत्यय है, उपसर्ग है, संधि है, समास है, उसको भी आप जो है याद करें। और जब भी आप परीक्षा की दृष्टि से जब तैयारी करें तो आप अवश्य इनको नोट करते जाएं। सभी विद्यार्थियों ने सुना, सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।